Hello guys, welcome to my channel. दोस्तों, आज के वीडियो में हम NIFTY और BANKNIFTY को ANALYSIS करेंगे। जैसे अभी हम स्क्रीन पर जो देख रहे हैं, जिसने मेरा पहले का वीडियो देखा होगा वो हंड्रेड परसेंट अगर फॉलो किया होगा तो हंड्रेड परसेंट यहाँ पे दो नहीं तीन तीन बार यहाँ पे प्रॉफिट बुक किया होगा, क्योंकि मैंने पहले वीडियो में बताया था कि ये बहुत ही स्ट्रॉन्ग Support है, यहाँ पे बहुत ज़्यादा बायर्स है, मार्केट इसके नीचे इतनी आसानी से नहीं जाएगा। तो जिसने जिसने वो वीडियो देखे होंगे ज़रूर यहाँ पे प्रॉफिट किया होगा। अब देखते हैं मंडे के लिए मार्केट में क्या सिनारियो हो सकता है। ठीक है, उसके लिए हम सिर्फ इस ट्रेड लाइन को डिलीट कर देता हूँ। और यहाँ पे जैसे देख सकते हैं मार्केट यहाँ पे इस रेंज में काम किया था और इसी रेंज में क्लोजिंग हुआ है। ठीक है, तो नॉर्मली अगर देखें तो ये हमारा Support है और ये Resistance है। पर जो न्यू है ट्रेडिंग में, जिसने अभी अभी ट्रेडिंग करना सीख रहे हैं या फिर अभी मार्केट में नए नए आए हैं, तो उनके लिए ये नो ट्रेडिंग जोन होगा। इसके इस रेंज के अंदर ट्रेड नहीं करना है। ठीक है, अगर इसको ब्रेक करें अपसाइड या डाउन साइड तरफ ट्रेड लेना है। और जिनको थोड़ा बहुत प्रैक्टिस है वो क्या करेंगे, ये Support पे बाई करेंगे, इस Resistance पे सेल करेंगे। अगर मार्केट इस इस रेंज में ओपन होता है तो यहाँ पे बाई बाइंग पोजीशन बनेगा, यहाँ पे सेलिंग पोजीशन बनेगा। ठीक है, और अगर Support को इस Support को ब्रेक करता है तो हमारा डाउन साइड में इस गैप फिलिंग तक का टारगेट रहेगा डाउन साइड। ठीक है, अगर इस रेंज में ओपन होता है तब इस ओपन में रेंज होगा, थोड़ा यहाँ पे टाइम स्पेंड करेगा और ब्रेक करेगा तो ये हमारा टारगेट होगा गैप फिलिंग। और अगर अपसाइड ब्रेक किया, यहाँ पे कंसोलिडेशन करके अपसाइड ब्रेक किया तो हमारा टारगेट बनेगा ये Resistance. ये Resistance है जो thirty nine thousand eight hundred fifty, ये हमारा अपसाइड टारगेट बनेगा। और अगर अगर मार्केट कल गैप अप ओपन हो, गैप अप ओपनिंग होता है, hundred two hundred point gap up opening होता है, तो ये हमारा Resistance होगा। जैसे मार्केट इस रेंज में ओपन हुआ गैप अप, तो यहाँ पे Resistance होगा। अगर यहाँ पे नेगेटिव कैंडल बनाएगा तो मार्केट यहाँ से वापस नीचे आ सकता है। और अगर गैप डाउन ओपनिंग होता है, लगभग इस एरिया में गैप डाउन ओपनिंग होता है, तो ये हमारा Support होगा। यहाँ Support लेके यहाँ पे कोई भी पॉजिटिव कैंडल बनेगा, मार्केट यहाँ से ऊपर जा सकता है। ठीक है, इतना क्लियर हो गया। अभी हम देखते हैं NIFTY में।
तो NIFTY में जैसे कि हम देख सकते हैं कि अभी इस ट्रेंड लाइन के नीचे मार्केट काम कर रहा था, इसको ब्रेक किया, गैप अप ओपनिंग हुआ था, ये ब्रेक हो गया था, मार्केट वापस थोड़ा सा फॉल हुआ है। तो ये हमारा Resistance है, ये Resistance है, और जहाँ पे मार्केट क्लोज हुआ था वो हमारा Support रहेगा अभी, ठीक है। अगर Support पे कोई बुलिश कैंडल बनता है तो हम बुलिश कैंडल बनता है तो हम वहाँ पे बाई करेंगे, और Resistance पे कोई नेगेटिव कैंडल बनता है तो हम सेल करेंगे, ठीक है। यहाँ से यहाँ पे बाई करेंगे, यहाँ पे सेल करेंगे, अगर इस रेंज में ओपनिंग होता है तब। अगर इसको ब्रेक, अगर गैप डाउन ओपनिंग होता है तो हमारा ये गैप फिलिंग Support होगा, मार्केट यहाँ तक जा सकता है, यहाँ सकता यहाँ तक का मूवमेंट दिखा सकता है, ये हमारा Support है। फिर यहाँ से वापस Support लेके ऊपर जा सकता है, और यहाँ पे बहुत ज़्यादा टाइम बिताया तो ब्रेक करके, अगर यहाँ इस एरिया में ज़्यादा टाइम बिताता तो ब्रेक करके हमारा ये टारगेट बन सकता है, ठीक है। और अप साइड हमारा इम्पोर्टेंट Resistance ये होगा, अगर अगर इसके ऊपर जाता है तो हमको ये टारगेट मिल सकता है ऊपर, ये वाला, ठीक है। अगर इस रेंज में काम करेगा तो हमको Support पे बाय करना है और Resistance पे सेल करना है, ठीक है दोस्तों। अभी देखते हैं कल मार्केट में क्या सिचुएशन होता है, उसके ऊपर से हमारा ट्रेड बनेगा। मार्केट अपना सिचुएशन चेंज करेगा, हम भी अपना ट्रेड प्लान चेंज करेंगे। अगर मेरे पास टाइम रहा तो मैं आपको अपडेट देते रहूँगा, क्योंकि अभी मेरे पास ज़्यादा फॉलोअर्स नहीं है, इसलिए कोई देखता नहीं है, इसलिए मैं अपडेट नहीं डालता हूँ। जितना मेरे से होता है उतना डालता हूँ, मतलब कंटिन्यू नहीं डालता हूँ। इसलिए दोस्तों मेरा चैनल न्यू है, आप अगर मेरे चैनल पे आ रहे हो, वीडियो पसंद आ रहा है तो सब्सक्राइब करो, जिससे मेरे को मोटिवेट मिले और मैं आगे काम कर सकूँ, ठीक है दोस्तों। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। नेक्स्ट वीडियो में कोई अच्छा सा लर्निंग वीडियो बनाता हूँ, जैसे कि लास्ट टाइम ट्रेड लाइन वाला बनाया था, वैसे कोई टॉपिक डिसाइड करके मैं वीडियो बना दूँगा।